हेलो बच्चों, आप सभी का कक्षा में पुनः स्वागत है और हम जिस विषय का अध्ययन अभी हम कर रहे हैं वो विषय है पौधों में श्वसन की प्रक्रिया। श्वसन मतलब कि RESPIRATION, ये एक तरह से देखा जाए तो इसमें जो रासायनिक, जो जैविक रासायनिक अभिक्रिया होती है जिसको हम बायोकेमिकल रिएक्शंस कहते हैं, वो जो प्रक्रिया होती है उस प्रक्रिया में आपने देखा है अब तक कि <clears throat> ऑक्सीडेशन या ऑक्सीकरण की प्रक्रिया यहाँ पर होती है। और ऑक्सीडेशन किसका होता है? किसी ना किसी सबस्ट्रेट का होगा, किसी न किसी पदार्थ का होगा। तो दरअसल वो पदार्थ पौधों में क्या है, कहाँ से आता है <clears throat> और उसके तरीके क्या-क्या हैं, उसकी प्रक्रिया क्या है, उस प्रक्रिया के बाद अच्छा श्वसन की प्रक्रिया मतलब कि ऊर्जा का निर्माण। और ऊर्जा हमने पहले ही देखा है कि ऊर्जा का निर्माण यहाँ पर आ, किस रूप में हो रहा है, तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट मतलब एटीपी के रूप में। क्योंकि हम सबको पता है कि जिस तरह से आप बाज़ार जाते हैं, आपके पास माना कि 2000 की एक रिस्ट वॉच है, एक घड़ी है आपके हाथ में, और <clears throat> 500 रुपये का एक बैग है। अब, अब आपको अचानक से कहीं से डेढ़ हज़ार रुपये की आवश्यकता पड़ती है कि आपको कुछ सामान खरीदना है, तो आप अपना जो सामान आपके पास है आप उसको दे करके डेढ़ हज़ार रुपये का सामान किसी बाज़ार से, किसी मॉल से नहीं खरीद सकते। क्योंकि जब भी आप मान लिया जाए वहाँ पर आप किताबें खरीदने जाएँगे डेढ़ हज़ार रुपये की, तो आपको ये दुकानदार बोलेगा कि आपको कैश देना है या चेक देना है। मतलब भारत की जो विनिमय मुद्रा है उसी तरीके से आपको वहाँ पर मुद्रा का भुगतान करना है। वही बात हमारे जैविक जगत में होती है, बायोस्फीयर में चलती है कि हमको अपने किसी भी जैविक क्रिया का निष्पादन करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है और उस ऊर्जा का अपना एक फॉर्म है, उसका एक तरीका है। उसके अलावे वो किसी भी तरह के दूसरे करेंसी को, दूसरे नोट को स्वीकार नहीं करता। मतलब और उसका फॉर्म है ऊर्जा जो हमारे बायोस्फीयर में चलती है, हमारे जो जन, जो, ज, जो जीव जगत है, <clears throat> चाहे वो पौधे हों चाहे वो जंतु हों, वहाँ पर जो ऊर्जा का रूप है वो स्वीकृत रूप है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, जिसको हम संक्षेप में एटीपी कहते हैं। तो बच्चों ये जो एटीपी है ये बनता है श्वसन की प्रक्रिया में और टूटता क्या है? ग्लूकोज।
मतलब जो मुख्य पदार्थ हुआ, जो टूटेगा श्वसन की प्रक्रिया में, वो ग्लूकोज हम मान के चलते हैं। और जो <clears throat> ऊर्जा बन रही है, वो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट या एटीपी के रूप में बन रही है। तो इसका मतलब हमने पहले भी देखा है कि श्वसन जो है, वो तोड़ना और बनाना, ये दोनों प्रक्रिया एक साथ यहाँ पर चलती रहती है। तो ग्लूकोज जैसे टूटा और एटीपी मतलब एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट बना। तो कैटाबॉलिज्म और एनाबॉलिज्म एक साथ चला, इसलिए इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? एम्फीबॉलिज्म। हम क्या कहते हैं? एम्फीबॉलिज्म कहते हैं। अब जब हम इस प्रक्रिया के आ, को का अध्ययन करते हैं विस्तार से, तो हम देखते हैं कि ग्लाइकोलिसिस और जो सिट्रिक एसिड साइकिल है, मतलब जो क्रेब्स साइकिल है, ये दो प्रक्रिया को लेकर के हम किस तरह से आगे बढ़ते हैं और इन प्रक्रिया में वास्तव में एटीपी मतलब एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट का निर्माण कैसे होता है, माने पूरी तरह से नेट गेन जिसको हम कहते हैं। नेट गेन का मतलब कि आ, पूरी तरह से जो मुख्य हमारा जो गेन है, जो हमारा प्राप्य हुआ है, जो प्राप्त मॉलिक्यूल है, है ना, जो उसकी संख्या एटीपी की कितनी है, ये हम पूरा देखेंगे विशेष रूप से। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो ग्लाइकोलिसिस है वो क्या है एक्चुअली। तो ग्लाइकोलिसिस को हमने देखा उसमें ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं पड़ती है, वहाँ पर आंशिक ऑक्सीकरण हो रहा है ग्लूकोज का। और अंत में आप देखिए ये ग्लाइकोलिसिस की जो पूरी प्रक्रिया है, ये शुरुआत हुई है ग्लूकोज से और इसका अंत हुआ है पायरुविक एसिड से। <clears throat> तो पायरुविक एसिड अंत में बन रहा है ग्लूकोज से, और इस प्रक्रिया में एटीपी कितने बन रहे हैं ये हम लोग थोड़ी गणना करते हैं, हम लोग कैलकुलेट करते हैं। तो ग्लाइकोलिसिस में देखिए तीन स्टेप थे। सबसे पहला तो था कि आ, जिसको हम बोलते थे कि फॉस्फोराइलेशन, माने फॉस्फेट का जुड़ना। फॉस्फोराइलेशन का मतलब होता है कि फॉस्फेट मॉलिक्यूल का जुड़ना। तो जब ये फॉस्फोराइलेशन हुआ और डिहाइड्रोजनेशन हुआ, तब वहां पर देखिए आप दो NADH plus H plus molecule बने, मतलब NADH2 के दो मॉलिक्यूल यहाँ पर बन गए। <clears throat> अब एक NADH2 से तीन ATP निकलते हैं। कितने निकलते हैं? एक NADH2 से कितने ATP बनते हैं? तीन ATP। मतलब यहाँ पर अब कितने बन गए? छह बन गए। ठीक है।
सभी को समझ आई ये बात? जब फॉस्फोराइलेशन हो रहा है बिल्कुल शुरुआत में ही, है ना, तो आप देखेंगे कि पहले तो फॉस्फोराइलेशन हो रहा है और डिहाइड्रोजनेशन हो रहा है, तो वहाँ पर NADH बन रहा है। अब ये जो NADH है, दो बने हैं और एक से तीन एटीपी बनता है, मतलब छः एटीपी यहाँ पर बन गए। <clears throat> फिर देखिए कि one three diphosphoglyceryl one three diphosphoglyceric acid से थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड बन रहा है, मतलब फिर एक फॉस्फोरस कम हो गया, डाई था और अब सिंगल हो गया, दो था दो से एक हो गया, तो फिर यहाँ पर एक एटीपी बना, मतलब एटीपी के कितने यहाँ पर मॉलिक्यूल बन रहे हैं आप देखिए, दो बन रहे हैं। और लास्ट में देखिए जो फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट है, तो फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट से जब पाइरुविक एसिड बना है तब वहां पर दो एटीपी बने। हम फिर से देखेंगे कि फॉस्फोराइलेशन और डिहाइड्रोजनेशन, मतलब फॉस्फेट का यहाँ पर एडिशन हो रहा है, डिहाइड्रोजनेशन एक साथ हो रहा है और NADH2 बन रहे हैं। ये देखिए इस स्टेप में तो NADH2 बना, दो मॉलिक्यूल बना, छह एटीपी निकल गए। अब वन थ्री डाईफॉस्फोग्लिसरल ग्लिसरिक एसिड से थ्री पीजीए मतलब थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड बनता है, तो आपको दो एटीपी बन रहा है। और फिर लास्ट का स्टेप है पीपी या फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट, जब पाइरुविक एसिड्स में तब्दील हो रहा है तब वहाँ पर दो एटीपी बन रहे हैं। मतलब अब आप काउंट करिए कि हमने कितना किया, तो छः NADH2 से आ गए और दो बने आपके जब वन थ्री डाईफॉस्फोग्लिसरिक एसिड जो है वो थ्री पीजीए में कन्वर्ट हो रहा है <clears throat> तब दो बने, और पीपी से पीए में मतलब पायरुविक एसिड में बदलने में दो बने, तो दस हो गए। लेकिन बिल्कुल पहला स्टेप देखिए, जब क्या हो रहा है, ग्लूकोज का ग्लूकोज में फॉस्फेट ऐड हो रहा है, तब एटीपी वहां पर उपयोग हो रहा है, कंज्यूम हो रहा है, तो मतलब दो एटीपी यहाँ पर निकल गए। तो बने हमारे पास कितने, छह बने NADH2 से और दो दो बने एक फॉस्फोग्लिसरल ग्लिसरिक एसिड के कन्वर्जन में बने और एक पायरुविक एसिड के बदलने में बने, तो मतलब चार और छः दस, तो दस बने, उसमें से दो जो हैं वो उपयोग में आ गए। तो ग्लाइकोलिसिस में कुल हमारे पास जो एटीपी आया वो कितना आया, आठ आ गया। लेकिन हम ग्लाइकोलिसिस का जो प्राप्य बोलते हैं, जो मुख्य प्राप्य मॉलिक्यूल एटीपी का होता है, वो दो होता है। मतलब नेट गेन जो होता है, वो दो होता है। तो आठ बच रहे हैं और नेट गेन हम दो लिख रहे हैं तो छह आखिर जा कहाँ रहे हैं? बच्चों, बहुत बड़ा सवाल है, सारी प्रतियोगी परीक्षाओं का ये सवाल है, आपके बोर्ड का भी ये सवाल है, ध्यान से सुनिएगा। ये जो छह एटीपी का जो चक्कर है, ये यहाँ पर देखिए कहाँ जा रहा है, क्योंकि ये रेस्पिरेटरी चेन ऑक्सीडेशन में जा रहा है। <clears throat> मतलब ये कहाँ चला जा रहा है? ईटीएस में चला जा रहा है। तो ये वहाँ पर रिलीज होगा और ग्लाइकोलिसिस में बिना ऑक्सीजन के जो प्रोसेस हो रही है, जो प्रक्रिया चल रही है, यहाँ तो केवल चार ही एटीपी रहेंगे और चार में से दो उपयोग में आ गए तो बचे कितने? दो। तो ये छह बनेंगे NADH2 से, पर वो ईटीएस में चले जाएँगे, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में चले जाएँगे। ये बात समझ आ गई? बनेंगे पर ऑक्सीजन के अनुपस्थिति में <clears throat> वो यहाँ पर रिलीज नहीं होंगे, वो रिलीज होंगे वहाँ जाके। तो अब हम इनको चेन रिएक्शन में गिनेंगे। तो चेन रिएक्शन में ये छह चले गए और हमको यहाँ पर क्या आ गए? <clears throat> आठ में से छह चले गए चेन रिएक्शन में, तो अब यहाँ पर ग्लाइकोलिसिस में दो ही बचे। ठीक है, तो ये बात आपको समझ आ गई। अब हम देखते हैं कि जो सिट्रिक एसिड है, सिट्रिक एसिड साइकिल में क्या हो रहा है, वहाँ पर कैसे कैसे एटीपी बन रहे हैं। तो सिट्रिक एसिड में देखिए कि ऑक्जेलो सक्सिनिक एसिड जो बन रहा है वो आइसोसिट्रिक एसिड से आया। तो यहाँ पर भी अब क्या हो रहा है, अब यहाँ पर रेस्पिरेटरी का जो ऑक्सीडेशन है वो चेन ऑक्सीडेशन हो रहा है, मतलब एक श्रृंखला में इसका ऑक्सीकरण होता जा रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पर छह बन गए, ठीक है, फिर अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड से बने NADH2, मतलब दो दो बन रहे हैं तो फिर छह बन गए। सक्सीनिल कोएंजाइम जहां आ रहा है वहां देखिए कि फिर वहां पर दो एटीपी बने, और FADH2 जहां बन रहा है वहां पर दो मॉलिक्यूल से आपके छह निकल गए और छह हमने चेन रिएक्शन वाला ले लिया। तो यहाँ पर कुल मिला के कितने हो गए, हमको 24 मिल गए, ठीक है। और 24 में से आप देखिए कि अब हम इसको फिर से कंबाइन करते हैं। तो जब हम इसका पूरा कैलकुलेशन करते हैं तो ये 24 और जो छह चेन रिएक्शन में एस्केप हुए थे, आ गए थे, वो छह, तो ये हो गए 30 और आठ हमने गिने थे कहाँ पर? ग्लाइकोलिसिस में जो बने थे, तो कुल मिला के हमको कितने मिले? 38 एटीपी मिले। ये याद रखिएगा कि पूरी श्वसन की प्रक्रिया में हमको 38 एटीपी मिले। ठीक है, तो इसको हम फिर से एक बार देखेंगे कि हमारे पास 10 एटीपी ग्लाइकोलिसिस से आए, जिसमें कि 6 चले गए चेन ऑक्सीडेशन में, 4 बचे, 4 में 2 प्रयुक्त हो गए तो 2 नेट गेन हुए। अब <clears throat> ऑक्सीडेटिव साइट्रिक एसिड में हम देखते हैं कि वहाँ दो NADH2 बने तो 6 आए, और फिर सिट्रिक एसिड से हमको पूरे 24 एटीपी मिले तो 24 और 6 30 हुए, और ऊपर के ग्लाइकोलिसिस के 8, तो हमको कुल जो एटीपी का निर्माण हुआ वो कितना हो गया? 38 का हो गया। ठीक है, तो इस एटीपी के निर्माण की संख्या के बाद अब हम अगले चरण में प्रवेश करेंगे कि अभी तक जो हमने देखा था वो क्या देखा था कि अगर ग्लूकोज टूटता है तो पायरुविक एसिड बनने में कौन सी प्रक्रिया चल रही है ग्लाइकोलिसिस में, और सिट्रिक एसिड साइकिल में क्या हो रहा है। आगे हम देखेंगे कि श्वसन का जो गुणांक है, जो रेस्पिरेटरी क्वेश्चन हम जिसको कहते हैं, उसका अर्थ क्या है। हेलो बच्चों, अब हम फिर से देखते हैं कि जो एम्फीबोलिक शब्द हमने लिया, जिसमें कि हम कैटाबोलिक और एनाबोलिक दोनों ही प्रक्रिया को एक साथ समावेशित करके चल रहे हैं, उसमें पूरी तरह से ऊर्जा का बनना एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट मॉलिक्यूल के रूप में एक एक स्टेप के बाद कैसे संपादित हुआ, तो ये आप देख रहे हैं बिल्कुल स्पष्ट रूप से आपको एक टेबल दिख रही है जिसमें श्वसन के जो स्टेजेस हैं, जो अवस्थाएं हैं, वो एक तरफ लिखा है। इसका जो ऊर्जा का स्रोत है वो आपको दूसरे कॉलम में दिख रहा है, और जो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट की संख्या है वो आपको तीसरे कॉलम में दिख रही है।
श्वसन के स्टेजेस में देखिए, हम ग्लाइकोलिसिस को देखते हैं तो उसमें सीधे जो एटीपी का निर्माण हुआ है वो दो हुआ और उसके बाद दो मॉलिक्यूल हुए हैं NADH2, जिससे कि छह एटीपी हमको मिले, मतलब कुल मिला के आठ बने। अब जो पायरुविक एसिड से एसिटिल कोएंजाइम बना, यहाँ पर भी हमको दो NADH2 गए तो छह एटीपी मिल गए। और सिट्रिक एसिड साइकिल में देखिए छह NADH2 बन रहे हैं, तो छह मतलब एक से तीन एटीपी बने तो छह तिया अट्ठारह हो गए। और दो FADH2 आपको दिख रहा है यहाँ पे, तो यहाँ चार बन गए और डायरेक्ट बने यहाँ पर दो एटीपी। तो सिट्रिक एसिड साइकिल में अगर आप देखें इस तरह से तो 18, 4, 22 और 2 24, और पायरुविक एसिड से एसिटिल कोएंजाइम बनने में 6, तो 24 और 6 कितने हो गए 30, और 8 हमको मिले ग्लाइकोलिसिस से, तो 30 इधर और 8 उधर ग्लाइकोलिसिस से, कुल मिला के हमारा जो प्राप्य मॉलिक्यूल हुआ वो कितना हो गया, 38 हो गया। यही प्रतियोगी परीक्षाओं में नीट में आपसे पूछा जाता है कि ये बिल्कुल स्पष्ट रूप से आपके दिमाग में होना चाहिए कि कब, कहाँ, किस अवस्था में आपको कितने एटीपी निकल रहे हैं। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं कि एम्फीबोलिक पाथवे में, जिसमें हमने देखा कि आ, बन भी रही हैं चीज़ें और टूट भी रही हैं, मतलब वो कैटाबोलिक भी है और वो एनाबोलिक भी है। तो बहुत सारे प्रोडक्ट आपस में बने इस पूरी प्रक्रिया में, बहुत सारे निर्माण हुए। तो उसमें जब हम देखते हैं तो वो इंटरमीडिएट मतलब मध्यस्थ मॉलिक्यूल्स बनते हैं। मध्यस्थ मॉलिक्यूल्स जो बन रहे हैं वो क्या-क्या हैं, तो ये देखिए आप, एसिटिल कोएंजाइम ए हुआ, और एसिटिल कोएंजाइम ए जो है वो क्या है एक्चुअली, वो क्या बन रहा है, किसको आ, वो रिप्रेजेंट कर रहा है, वो किसको इंडिकेट कर रहा है, क्या दिखा रहा है, क्या दर्शा रहा है। तो एसिटिल कोएंजाइम ए जो है वो है कच्चा पदार्थ एक तरह से। आप देखिए कि टर्पाइन का, टर्पिन जो होते हैं, मोनोटर्पिन, डाइटर्पिन्स बायोमोलिक्यूल होते हैं, जिब्रेलिन है, कैरेटिनाइड्स हैं, ये सब उसके कच्चे पदार्थ हैं। एसिटिल कोएंजाइम वहां से बन रहा है। फैटी एसिड्स हैं, एसिटिल कोएंजाइम से बनेंगे। सक्सीनिल कोएंजाइम जो है वो कच्चे पदार्थ होते हैं साइटोक्रोम के।
साइटोक्रोम के होते हैं। फिर ऑक्जेलिक एसिड जो है वो एल्केलॉइड्स के होते हैं, पिरामिड पिरामिडिन्स के होते हैं। ये कच्चे पदार्थ हैं। Oxalic acid, alpha keto acid जो है वो अमाइनो एसिड के कच्चे पदार्थ बनते हैं, अल्फा कीटो जो एसिड्स होते हैं। तो ये जितने भी मध्यस्थ अणु बने हुए हैं, यहाँ पे मॉलिक्यूल्स बने हुए हैं, ये सब के सब किसी न किसी बायोमोलिक्यूल को, मतलब किसी न किसी जैव अणु को बना रहे हैं, बायोमोलिक्यूल्स को बना रहे हैं। अब ये जो मॉलिक्यूल्स बन रहे हैं ये हमारे लिए उपयोगी तो है ही, और एटीपी का भी निर्माण हमने देख लिया। तो अब जो बची है बात श्वसन प्रक्रिया में, वो बहुत ही मुख्य बात ये बची है जिसको हम कहते हैं श्वसन गुणांक या रेस्पिरेटरी क्वेशेंट। तो आइए अब हम देखते हैं रेस्पिरेटरी क्वेशेंट या श्वसन गुणांक। श्वसन गुणांक हम किसको कहते हैं? श्वसन गुणांक मैंने हम कैसे इसको परिभाषित करेंगे कि श्वसन गुणांक क्या है? दरअसल जो श्वसन गुणांक है वो किसी एक श्वसन पदार्थ जिसको हम सबस्ट्रेट कहते हैं, क्योंकि श्वसन का एक एंजाइम होता है और एंजाइम के लिए एक पदार्थ चाहिए होता है, एक सबस्ट्रेट चाहिए होता है जिस पे वो काम करे। तो जो पूरी तरह से जब ऑक्सीडाइज होता है कोई सबस्ट्रेट, कोई पदार्थ, तो जितनी ऊर्जा निकलती है उसका एक फिक्स रेशियो होता है, उसका एक निश्चित अनुपात होता है जिसको हम श्वसन गुणांक कहते हैं। तो श्वसन गुणांक अलग-अलग हो सकते हैं। हम मुख्यतः तीन पदार्थों को लेते हैं श्वसन के लिए। एक है फैट, दूसरा है कार्बोहाइड्रेट और तीसरा है प्रोटीन। आप देख रहे हैं फैट, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन। जब ये फैट, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन हमने यहाँ से लिया तो आप यहाँ क्या देख रहे हैं कि फैट को अगर हम देखें तो फैट किसमें टूटेगा? फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में टूटेगा। अगर आप कार्बोहाइड्रेट को लेंगे तो वो सिंपल शुगर में, साधारण शर्करा में टूट जाएगा, और अगर आप प्रोटीन को लेंगे तो वो अमाइनो एसिड में टूटेगा। अब यहाँ पर जो ऑक्सीकरण हो रहा है वो दो तरह से हो रहा है। एक ऑक्सीकरण यहाँ पर बीटा ऑक्सीडेशन भी चलेगा। तो बीटा ऑक्सीडेशन क्या चीज है कि जब बीच का कोई इंटरमीडिएट या कोई मध्यस्थ पदार्थ नहीं बन करके सीधे सीधे वो एसिटिल कोएंजाइम बन जाए, ये होता है फैटी एसिड और ग्लिसरल डिहाइड, आप ग्लिसरॉल में देखिए तो जो फैटी एसिड और ग्लिसरॉल है वो देखिए सीधे वो कन्वर्ट हो रहा है एसिटिल कोएंजाइम ए में, सीधे सीधे एसिटिल कोएंजाइम ए बन गया। और जो कार्बोहाइड्रेट है, कार्बोहाइड्रेट से साधारण शर्करा बनी, शुगर बना, सिंपल शुगर जिसको हम कह रहे हैं, वो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में बना, फिर फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट बना, और उसके बाद डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट और ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट बना। अब सीधे सीधे ये अंत में ग्लाइकोलिसिस की प्रोसेस में गुजर करके ग्लाइकोलिसिस से होते हुए ये पायरुविक एसिड बनाता है। यही पायरुविक एसिड जो है ये प्रोटीन के अमाइनो एसिड से भी बन रहा है। मतलब अगर ऑक्सीडेशन का पदार्थ कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन है तो जो कॉमन प्रोडक्ट होगा वो क्या होगा? पायरुविक एसिड होगा। लेकिन अगर हम इन तीनों का तीनों का अगर हम एक कॉमन प्रोडक्ट देखेंगे तो जो एम्फीबोलिक पाथवेज है उनमें एसिटिल कोएंजाइम ए होगा। और ये प्रतियोगी परीक्षाओं का मुख्य सवाल होता है कि कॉमन पाथवे में जो हमने श्वसन का जो एम्फीबोलिक पाथवे देखा उनमें जो कॉमन प्रोडक्ट होता है वो क्या होता है? वो एसिटिल कोएंजाइम ए होगा तीनों में। लेकिन सिंपल शुगर अगर आप लो या कार्बोहाइड्रेट लो या प्रोटीन लो तब पायरुविक एसिड बनेगा, लेकिन पायरुविक एसिड फैट के साइकिल में नहीं बनेगा। ये नहीं बनना भी आपको मालूम होना चाहिए। और तीनों में जो सामान्य निर्माण हो रहा है वह भी आपको मालूम होना चाहिए। तो तीनों में जो कॉमन प्रोडक्ट है वो एसिटिल कोएंजाइम ए है, और फैट और प्रोटीन में कॉमन जो प्रोडक्ट है वो पायरुविक एसिड है, क्योंकि पायरुविक एसिड का निर्माण फैट के पाथवे में नहीं हो रहा है। अब हम देखते हैं जो श्वसन का गुणांक है, रेस्पिरेटरी क्वोशेंट है, वो एक कब होता है, एक से कम कब होता है, एक से ज़्यादा कब होता है और शून्य कब होता है या अनंत कब होता है। पांच चीज़ें आपको बताई मैंने, एक, एक से कम, एक से ज़्यादा, शून्य और अनंत। याद रहेगा? एक, एक से ज़्यादा, एक से कम, शून्य और अनंत। ठीक है, तो अब हम देखते हैं रेस्पिरेटरी क्वोशेंट एक कब होता है? जब पूरी तरह से ऑक्सीकरण हो गया तब वो एक होगा, तब उसका जो क्वोशेंट है वो एक होगा, कंप्लीट, कंप्लीटली ऑक्सीडाइज्ड। लेकिन एक से कम कब होगा?
जैसे मान लिया जाए हमने हाइड्रोजन को लिया, पूरी तरह से वो ऑक्सीडाइज्ड हो गया, या किसी और सबस्ट्रेट को लिया, पूरी तरह से ऑक्सीडाइज्ड हो गया, तो वो एक होगा। एक से कम कब होगा? जब वो फैट और प्रोटीन होगा तो एक से कम होगा। एक से ज्यादा कब होगा? जब वो ऑक्सैलिक एसिड या मैलिक एसिड जैसे अम्ल होंगे। और किसी सक्यूलेंट प्लांट में, मतलब जैसे कैक्टस हुआ, इस तरह के जो पौधे होते हैं उनमें जो है ये रात में शून्य हो जाता है, क्योंकि कोई CO2 का एब्जॉर्प्शन होता ही नहीं है वहां पे, कार्बन डाइऑक्साइड अवशोषित ही नहीं हुआ। और आर क्यू जो है, जो श्वसन गुणांक है, वो अनंत तक पहुंच जाता है। कब? जब ऑक्सीजन ही एब्जॉर्ब नहीं होता। दो अवस्थाएं, अगर कार्बन डाइऑक्साइड अवशोषित नहीं हुआ तो आर क्यू शून्य, अगर ऑक्सीजन एब्जॉर्ब नहीं हुआ तो आर क्यू अनंत। फैट है, प्रोटीन है, एक से कम, फैटी एसिड है, ऑक्सैलिक एसिड है, मैलिक एसिड है, एक से ज्यादा, पूरी तरह से ऑक्सीडाइज हो गया है एक। ठीक है, पदार्थ का पूरी तरह से ऑक्सीडेशन होना एक, फैट या प्रोटीन का ऑक्सीडेशन एक से कम, मैलिक एसिड, फैटी एसिड का ऑक्सीडेशन होना एक से ज्यादा, कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषित नहीं होना शून्य, ऑक्सीजन का अवशोषित नहीं होना अनंत। तो इन तथ्यों के साथ हम अपनी जो श्वसन प्रक्रिया थी पौधों में, जिसका हमने अध्ययन किया, आज उसका समापन होता है। और इस पूरे अध्याय को आप सिर्फ इसलिए ना पढ़ें कि ये आपके पाठ्यक्रम का एक भाग है, वरन ये जीवन का एक भाग है। आपको श्वसन के बारे में, श्वसन के विषय में, श्वसन गुणांक के विषय में, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट या ऊर्जा के मॉलिक्यूल के बारे में पूरी जानकारी अत्यंत आवश्यक है। इस लगन के साथ आप इसको पढ़ें और अपनी सारी परीक्षाओं में सफलता हासिल करें। धन्यवाद, शुभकामनाएं।